Hello students, welcome to Magnet Brains Hindi medium. मेरा नाम है अवनीश त्रिपाठी। तो कक्षा 12 अर्थशास्त्र, जिसमें हम व्यष्टि अर्थशास्त्र देख रहे हैं यानी माइक्रो इकोनॉमिक्स, उसका चैप्टर नंबर तीन उत्पादन तथा लागत। और इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर मैं आपके सामने उपस्थित हूं, वो है औसत लागत और सीमांत लागत में संबंध, यानी relationship between the average cost and marginal cost. बेहद इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और ग्राफ और इसके जो इंपॉर्टेंट नोट्स हैं इसके माध्यम से समझेंगे। पर इसके पहले कि मैं ये इंपॉर्टेंट टॉपिक शुरू करूं, एक बात का ध्यान रखिएगा कि magnet brains Hindi medium एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आप कक्षा सात से बारह तक की सारी शिक्षा बिल्कुल ही निःशुल्क पा रहे हैं। आपको एक या दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद इसमें कोई पेड सब्सक्रिप्शन की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप यहां पर MP board, Bihar board, Madhya Pradesh board, Uttar Pradesh board, किसी भी बोर्ड की पूरी पढ़ाई निःशुल्क रूप से कर सकते हैं, सभी चैप्टर सभी सब्जेक्ट्स की। इसके पहले के सारे टॉपिक्स को भी आप जरूर देख लीजिएगा। तो आइए इसी के साथ स्टार्ट करते हैं ये छोटा लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक, और वो है कि औसत लागत और सीमांत लागत में क्या संबंध है। सबसे पहले हमने जो परिवर्तनशील सारे लागतें देखी थी उसमें दो महत्वपूर्ण लागत देखी थी। कौन सी? तो एक कौन कौन सी लागतें हमने देखी थी? एक इसमें देखी थी टोटल फिक्स कॉस्ट, एक इसमें देखी थी टोटल वेरिएबल कॉस्ट, दोनों को मिला के हमने देखी थी टोटल कॉस्ट, और इसी टोटल कॉस्ट से निकाला था एवरेज टोटल कॉस्ट या average cost, जिसको बोलते हैं औसत लागत। ठीक है, औसत लागत। इसके बाद हमने क्या देखा था? हमने इस टीएफसी का क्या देखा था? AFC average fix cost, TVC का देखा था एवीसी एवरेज वेरिएबल कॉस्ट, और लास्ट में देखा था मार्जिनल कॉस्ट, जिसको हम बोलते हैं सीमांत लागत। ठीक है, सीमांत लागत। और इन्हीं औसत लागत और सीमांत लागत के बीच का संबंध हमें स्थापित करना है। ठीक है, कुल स्थिर लागत वो लागतें थी जो परिवर्तन से, जो उत्पादन की मात्रा के साथ घटती बढ़ती नहीं है, फिक्स रहती हैं। जो घटती बढ़ती हैं वो परिवर्तनशील लागतें हैं, वेरिएबल कॉस्ट। दोनों को जोड़ के टोटल कॉस्ट और फिर इस टोटल का औसत और सीमांत लागत। अच्छा, अब ये औसत लागत कैसे निकलता था? औसत निकाल लागत निकालने का फॉर्मूला था average cost is equal to total cost divided by quantity. जितना आप उत्पादन कर रहे हैं उससे उसको कुल लागत को उससे डिवाइड कर दीजिए तो आपका औसत लागत निकल रहा था। और सीमांत लागत क्या था? Total cost TCN minus TCN minus one. Previous topic जरूर देख लीजिएगा, इसमें हमने डिस्कस किया है। यानी जो कुल लागत है उसके ऊपर वाले कुल लागत में से कुल लागत उसमें से माइनस करिए तो निकल जाएगा। ठीक, जैसे अगर हम यहां समझने का प्रयास करें, लेट सपोज मान लीजिए यहां इकाई है यूनिट, क्योंकि जब तक कैसे निकाला गया नहीं समझेंगे तब तक आप संबंध नहीं समझेंगे। एक दो तीन चार, यहां हमने रख लिया था टोटल कॉस्ट, कुल लागत। तो अब मान लीजिए कुल लागत जो है यहाँ पे 10 लग रही है, यहाँ पे 18 लग रही है, यहाँ पर 21 लग रही है और यहाँ पर मान लीजिए 36 लग रही है, ठीक है। अब दो चीजें यहां अगर आपको निकालनी हो, एक औसत लागत जिसको आप average cost कहते हैं, एक सीमांत लागत यानी जिसको आप मार्जिनल कॉस्ट कहते हैं, तो आप कैसे निकालेंगे? पहले आप औसत लागत को निकालने के लिए इससे डिवाइड यानी कुल लागत को इकाई से डिवाइड करिए। अभी बोला ना मैंने, average cost is divided by total cost upon L quantity. 10 by one ten, eighteen by two nine, twenty one by three seven, छत्तीस बटा चार नौ। ये आपका औसत लागत निकल गया। सीमांत लागत कैसे निकलता है? सीमांत लागत निकलता है जब आप टोटल कॉस्ट, पहले का तो पहला ही हो जाएगा, मान लीजिए यहां पर कोई दिक्कत नहीं है। अब यहां क्या होगा, 18 में से 10 यानी कि 8 है ना, टीसी ये एन है, ये एन माइनस वन है, इसमें से ऊपर वाला माइनस, फिर यहां ये एन हो जाएगा, ये एन माइनस वन हो जाएगा, तो 21 में से 18 यहां 3 आ जाएगा, और 36 में से 21 यहां पर कितना आ जाएगा, इक्कीस दस इकतीस और पांच, तो मान लीजिए 15। ये हाइपोथेटिकल लिया है, जनरली इस तरह से आता नहीं है, लेकिन निकालने के तरीका मैं आपको समझा रहा हूं। तो ये तरीका होता है सीमांत लागत और औसत लागत निकालने का। अब हम इसके संबंध देखेंगे और असली में जो ग्राफ और टेबल बनेगा उसकी भी चर्चा थोड़ी करेंगे। तो कैसे निकाला जाता है इसको मैंने रिवाइज करा दिया। अब देखिए, सीमांत लागत और औसत लागत में गहरा संबंध होता है, दोनों के बीच पाए जाने वाले संबंध को निम्न बिंदुओं से जाना जा सकता है। जब मैं आपको परिवर्तनशील लागत बता रहा था अल्पकाल में, तब मैंने आपको तीन ऐसे कर्व बताए थे जिसका आकार यू होता है। कौन कौन से वो कर्व थे जल्दी बताइए। तो मैंने आपको बताया था कि औसत परिवर्तनशील लागत यानी एवीसी, ausat lagat और simant lagat, ये सब के सब क्या होते हैं, ये सब के सब यू आकार के होते हैं, ठीक, यू शेप के वक्र होते हैं, क्योंकि इसमें परिवर्तनशील अनुपातों के नियम लागू होते हैं, जिसके कारण पहले लागत गिरती है, फिर स्थिर रहती है, फिर उठ जाती है, ठीक। ये तीन तरह की लागतें हैं। तो ये तो कंफर्म है कि सीमांत आगम और औसत आगम दोनों का जो वक्र होगा, आकार होगा, वो यू आकार में होगा। अब क्या संबंध रहेगा इसकी चर्चा हम देख लेते हैं। ausat lagat और simant lagat दोनों की गणना कुल लागत से की जाती है। अभी मैंने आपको यहां दिखाया, औसत लागत भी कुल लागत से निकाली जाती है, सीमांत लागत भी दोनों इसी कुल लागत से माइनस करके निकाली जाती है। तो पहला संबंध तो यह है कि दोनों कुल लागत से संबंधित हैं। दूसरा, जब औसत लागत गिरती है तब सीमांत लागत इससे कम रहती है। अब मैं आपको यहां पर एक ग्राफ बना देता हूं, इसी से आपको संबंध दिखाई पड़ेगा। तो यह है आपका average cost और यह है आपका मार्जिनल कॉस्ट। अब देखिए इस तरह का ग्राफ रहता है, दोनों का संबंध ऐसे रहता है, वाई एक्स। क्या कह रहा है, जब औसत लागत गिरती है, जब औसत लागत नीचे आती है तो सीमांत लागत भी नीचे आती है, ये ठीक। अच्छा, जब सीमांत लागत इससे कम रहती है तो सीमांत लागत इससे कम रहती है, तो जब तक औसत लागत गिरती रहती है तब तक सीमांत लागत भी गिरती है और औसत लागत से कम रहती है। जब औसत लागत बढ़ती है तो सीमांत लागत भी बढ़ती है। अब देखिए यहां से औसत लागत भी बढ़ रही है तो यहां से सीमांत लागत भी बढ़नी शुरू हो जाएगी। या मैं अगर आपको ये ज्यादा बेहतर है, ठीक है। तो यहां से औसत लागत बढ़ रही है, यहीं से सीमांत लागत भी बढ़ने लगी, ठीक। जब औसत लागत स्थिर रहती है तब सीमांत लागत उसके बराबर हो जाती है। यहां देखिए औसत लागत यहां पर आके थोड़ी स्थिर हुई है, तो यहीं पर सीमांत लागत भी इसके बराबर हुई है। और थोड़ा सा और सही बनाते हैं इसको, ये अब बिल्कुल, हाँ ये ये बिल्कुल ठीक बात। अब क्या है, दो चीजें फिर से दोबारा देखिए। देखिए ग्राफ बनाना बहुत जरूरी है अच्छे से। मैं चाहता तो यहां पर एक बना बनाया इमेज लगा देता, लेकिन मैं इसीलिए जब से उत्पादन लागत आपको करा रहा हूं मैंने कोई भी इमेज नहीं लगाई है, मैं हर ग्राफ को आपके थ्रू प्लॉट करता हूं। तो क्या हो गया, जब औसत लागत गिर रही है तो सीमांत लागत भी गिर रही है, जब औसत लागत स्थिर है तो सीमांत लागत इसके बराबर हो गई। अब क्या होगा, जब सीमांत लागत में वृद्धि दर औसत लागत में वृद्धि दर की तुलना में अधिक होगी। अब जब औसत लागत बढ़ने लगेगी तो सीमांत लागत भी बढ़ने लगेगी, लेकिन सीमांत लागत तेजी से बढ़ेगी इसलिए वो औसत लागत से ऊपर हो जाएगी। तो कभी भी अगर आप ये कर्व को ध्यान रखेंगे ना तो आपको बहुत आसानी से संबंध लिखने में आसानी होगी। आपको कर्व याद है कि कर्व ऐसे था कि पहले क्या था, पहले औसत लागत इस प्रकार कुछ थी, ठीक, और सीमांत लागत यहां इसके साथ गिर रही थी, इसके मिनिमम बिंदु पर आके इसको टच करके वो भी ऊपर जाने लगी, ठीक। आप यहां से ऐसे जा सकते हैं, यानी कि क्या हुआ, जब ये स्थिर हो गई तब ये दोनों बराबर हो गए, फिर ये दोनों बढ़ रहे हैं लेकिन सीमांत लागत और तेजी से बढ़ गई। यही संबंध औसत लागत और सीमांत लागत के बीच में होता है, जो हमेशा आपको ध्यान रखना है इन संबंधों को बताते समय, ठीक बात। अब यहां पर एक आपको तालिका बताई गई है, इस तालिका से बहुत अच्छे से आप निकाल सकते हैं, ठीक है। तो यहां average cost दिया, ये टीएफसी नहीं, ये टोटल कॉस्ट है, ठीक है। तो यहां औसत लागत और सीमांत लागत में संबंध इस टेबल से आप देख सकते हैं। टोटल कॉस्ट 160 है, average cost 160, एक से डिवाइड करके ये दो है, 240 डिवाइड बाई दो 120, 300 डिवाइडेड बाई तीन सौ, चार सौ डिवाइड बाई चार सौ, पांच सौ साठ डिवाइड बाई पांच एक सौ बीस। तो ये आपका average cost कर्व ऐसे बनेगा, ये ऐसे बन जाएगा, और ये सीमांत लागत वक्र है। और यहां पर आके देखिए, जब ये औसत लागत जो है यहां पर 100 है, ये भी 100 हो गई है, यहां तक ये क्या हो गया, दोनों आकर बराबर हो गए। फिर जब ये बढ़ने लगा तो ये एक तेजी से इससे ऊपर हो गया, पहले ये अधिक था, ये कम था, फिर दोनों बराबर हुए, फिर ये औसत लागत भी बढ़ रही है, सीमांत लागत भी बढ़ रही है, लेकिन सीमांत लागत और तेजी से बढ़ रही है, तो बस ये आके ऐसे निकल जाएगा, ठीक है। इस तरह आप इसका ग्राफ ऑलरेडी इस, इस टेबल के हिसाब से भी चाहें तो ग्राफ प्लॉट कर सकते हैं और आसानी से ये संबंध दिखा सकते हैं। तो आपको तीन संबंध, फिर से आप उन संबंधों को रिवाइज करिए। औसत लागत और सीमांत लागत दोनों की गणना कुल लागत से की जाती है। जब औसत लागत गिरती है तब सीमांत लागत इससे कम रहती है, ठीक है। उसके बाद जब औसत लागत बढ़ती है तो सीमांत लागत इसके बराबर हो जाती है, इससे ऊपर जाती है, यानी इससे तेजी से बढ़ती है। जब औसत लागत स्थिर रहती है तो सीमांत लागत उसके बराबर हो जाती है, दोनों यहाँ पे बराबर हो जाते हैं। सीमांत लागत में वृद्धि दर औसत लागत में वृद्धि दर की तुलना में ज्यादा होती है, इसलिए एमसी कर्व फिर उसके ऊपर निकल जाती है। तालिका से क्या क्या चीजें आपको मिली, इस टेबल से क्या क्या चीजें स्पष्ट हो रही हैं। जब औसत लागत घटती है तो सीमांत लागत भी घटती है, देख लीजिए जब ये घट रही है ये भी घट रही है। और क्या पता चला, जब औसत लागत बढ़ती है तो सीमांत लागत भी बढ़ती है, देख लीजिए जब ये बढ़ रही है तो ये भी बढ़ रही है। लेकिन अंतर क्या है? अंतर यह है कि ये अब धीरे धीरे बढ़ रही है, ये बहुत तेजी से बढ़ गई, ठीक। सीमांत लागत औसत लागत को इसके नीचे के बिंदु से काटती है, ये बिल्कुल सही बात है, क्योंकि पहले वो कम थी ना। ये जो कर्व है ये औसत लागत का कर्व है, average cost, और ये सीमांत लागत का कर्व है और नीचे के वक्र से काटती हुई निकलती है। तो सीमांत लागत कर्व जो है वो औसत लागत को नीचे से कट करती है, ये बात ध्यान रखिएगा, ये कर्व याद रखिएगा तो आपको एग्जाम में कोई समस्या नहीं आने वाली है, ठीक है। बात समझ में आ गई? कोई डाउट इसमें तो नहीं है, कोई समस्या तो नहीं है। बहुत छोटा लेकिन बहुत ही खास और इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो ये आप बिल्कुल ध्यान रखेंगे। अच्छा, अगर लॉन्ग रन की बात करें, ये तो था अल्पकाल में, लॉन्ग रन में क्या होता है? लॉन्ग रन में एलएमसी और एलएसी हो जाता है। दीर्घकाल वह समयावधि होती है जिसमें एक फर्म मांग के अनुसार वस्तु की पूर्ति में परिवर्तन करने के लिए उत्पादन के सभी साधन बदल सकता है। तो दीर्घकाल में केवल ये दो ही लागतें होती ही हैं, औसत लागत और सीमांत लागत एक तरह से, ठीक है। दीर्घकाल में फर्म कारखाना, भवन, प्लांट, मशीन, प्रबंध, स्टाफ सहित उत्पादन के सभी साधनों में परिवर्तन कर सकता है और मांग को उस हिसाब से बढ़ाने की कोशिश करता है, और इसलिए दीर्घकाल में केवल औसत लागत वक्र और सीमांत लागत वक्र होते हैं। अल्पकाल में फर्म की स्थिर और परिवर्तनशील दोनों प्रकार की लागतें होती हैं, लेकिन दीर्घकाल में चूंकि केवल स्थिर लागत होती ही नहीं, केवल परिवर्तनशील लागत होती है, इसलिए कुल लागत परिवर्तनशील लागत के बराबर होता है और उसी का औसत निकाला जाता है। तो यहां पर ये दो ही वक्र काम करते हैं। और दीर्घकाल में भी क्या होता है, दोनों वक्रों की, ये वनों नहीं वक्र है, दोनों वक्रों की आकृति भी अल्पकालीन लागत वक्र के समान यू आकार की होती है, थोड़ा चपटे होते हैं, मतलब ये थोड़ा कुछ ऐसे होंगे, ठीक है, और ये ऐसे कट करेगा, बस ये, ये एलएमसी हो जाएगा, ये एल एल मतलब लॉन्ग टर्म, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। दीर्घकाल औसत लागत वक्र, दीर्घकाल सीमांत लागत वक्र में घनिष्ठ संबंध होता है और ये संबंध आपको इस ग्राफ से दिखाई पड़ेंगे। तो एल लग जाता है क्योंकि लॉन्ग टर्म मार्जिनल कॉस्ट और लॉन्ग टर्म average cost हो जाते हैं, इस बात का भी ध्यान रखिएगा, एग्जाम में ये कई बार पूछे जाते हैं। तो ये औसत लागत और सीमांत लागत का एक संबंध मुझे लगा कि आपको जरूर बताना चाहिए, एग्जाम में अलग से पूछ लेता है। इसका अगर वक्र आप दिमाग में रख लेंगे तो आप आराम से इसको नोट करके एग्जामिनेशंस में अच्छे नंबर ला सकते हैं और वही संबंध आपको रटने नहीं पड़ेंगे, आप कर्व को बना के उसको देख के लिख देंगे कि दोनों में क्या संबंध दिखाई पड़ रहा है, ठीक है। इसको स्मार्ट स्टडी के तरीके से करते हैं।
तो I hope कि समझ में आ गया होगा। इसमें कोई डाउट समस्या हो तो अभी बता दीजिएगा, कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। आ, एक बात का ध्यान रखिए कि मैग्नेट ब्रेन्स का जो पूरा प्लेटफॉर्म है, आ, इसके वेबसाइट, इसके एप्लीकेशन, इसके यूट्यूब मंच, कहीं से भी आप निःशुल्क शिक्षा पा सकते हैं। ठीक बात है। ये जो कोर्सेज देख रहे हैं आप, CBSE, NTSE, olympiad, UP board, Bihar board, ये सारे के सारे कोर्सेज जो है आप free of cost Magnet Brains Hindi medium, Magnet Brains के वेबसाइट, मैग्नेट ब्रेन्स के एप्लीकेशन से या मैग्नेट ब्रेन्स का जो मेन चैनल है वहां से पढ़ सकते हैं। और आपके वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बुक्स, ई बुक्स और नोट्स कैसे आप लेकर पढ़ाई करें ताकि और आसानी से पढ़ सकें, उसके डिस्क्रिप्शन में सब कुछ डिटेल में दिया हुआ है। जो ट्विटर, टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, फेसबुक हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स हैं, इनको भी फॉलो करते रहिए। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो स्टूडेंट्स मिलते हैं अगली वीडियो में इस चैप्टर के अगले इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। तब तक टेक केयर, बाय बाय।